नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ विकास पांडे और आप सभी को imperial Art में तहे दिल से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, ये है coreldraw के टैग नंबर 47 का क्लास और आज के क्लास में हम टैग का शेप बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करेंगे। इस थंबनेल को सेलेक्ट कर साइड कर लेंगे, टूल बार में जाएंगे, रेक्टेंगल टूल लेंगे और कुछ रेक्टेंगल का शेप इस प्रकार से देंगे दोस्तों। ये देखिए, प्रॉपर्टी टूल बार में जाकर इसके डायमेंशन में इसके हाइट को हम बढ़ा देंगे, 50 mm में ले लेते हैं दोस्तों। और इसे ये देखिए कुछ इस तरीके से सेट कर लेंगे अच्छे से और ये राउंड कॉर्नर को सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों और कॉर्नर रेडियस से इसे राउंड करेंगे। ये देखिए पूरी तरीके से हमें राउंड करना है तो 30 mm में ले लेंगे, पूरा का पूरा राउंड हो जाएगा दोनों साइड। यही चाहिए था हमें दोस्तों। अब हमें रेक्टेंगल टूल लेना है और एक रेक्टेंगल का शेप देंगे कुछ इस तरीके से। थोड़ा सा और बड़ा कर लें, इसे सेंटर में यहाँ प्लेस करके देख लेंगे एक बार, थोड़ा सा और बड़ा कर लेंगे, ये ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों हमें प्रॉपर्टी टूल बार में स्कैलप्ड कॉर्नर को ले लेना है और यहाँ पे अब राउंड कॉर्नर रेडियस से इसे राउंड करेंगे। ये देखिए 10 mm में लेते हैं तो ये कुछ इस तरीके से होगा। हमें एक पॉइंट में ज्वाइन कर लेना है इसे, तो इसे इसके लिए हमें 20 mm में ले लेते हैं और अप्लाई करेंगे। देखिए दोनों साइड वन वन पॉइंट में ये ज्वाइन हो गया है और ये जो शेप चाहिए था वह हमें मिल गया है। अब इसे शेप को कन्वर्ट टू कर्व कर देंगे और शेप टूल में जाकर शेप टूल को जैसे ही हम लेंगे ये शेप इस प्रकार से आ जाएगा, हैंडल मिल जाते हैं हमें। तो कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए इसे यहाँ तक ड्रैग कर लेंगे और इस शेप, अ, हैंडल को भी कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए यहाँ तक ले आएंगे कुछ इस प्रकार, ठीक है। और दोस्तों इसे भी कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए हमें यहाँ तक ले आना है और इसे भी कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए यहाँ तक हम ले आएंगे कुछ इस प्रकार से। अब दोस्तों वर्चुअल सेगमेंट डिलीट टूल को लेना है और ये वाले लाइन को और ये वाले लाइन को हमें डिलीट कर देने हैं। ये देखिए इन सभी पोर्शन को हमें डिलीट कर लेना है, अच्छे सेफ्टी से डिलीट कर लें। ये देखिए इसे भी हम डिलीट कर देंगे और जूम करके अच्छे से डिलीट कर लें दोस्तों। ये अंडू कर लेते हैं और इधर वाले पोर्शन को डिलीट करेंगे, ये कुछ इस तरीके से। और ये देखिए दोस्तों, इसे डिलीट कर लेंगे। ये शेप जो है हमारा रेडी है। अब इसमें हमें क्या करना है कि देखिए स्मार्ट फिल टूल से इसे फिल कर लेंगे। इसे हम बाहर की ओर निकाल लेते हैं और आउटलाइन को सेलेक्ट कर डिलीट कर लेंगे। ये जो शेप है हमारा ये परफेक्ट है। अब इसमें देखिए यहाँ पे हमें स्मूथनेस का यूज़ करना होगा, तो यहाँ पे आगे हम आउटलाइन दे देते हैं वन पॉइंट और स्मूथनेस लेंगे टूल बार में जाकर, और ये स्मूथ यहाँ से हम इसे स्मूथ करेंगे। ये देखिए इस पॉइंट को भी हमें स्मूथ करना है। ये देखिए ये जॉइनिंग पता चल रहा है दोस्तों, तो इसे स्मूथ करेंगे ताकि यह पता ना लगे। ये देखिए स्मूथनेस हमें दे देना है, अच्छे से दे देंगे थोड़ा सा और। ये स्मूथ हो गया है। अब दोस्तों इसे कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए यहाँ लाएंगे और राइट क्लिक कर देंगे, एक डुप्लीकेट हो जाएगा। इन सभी के आउटलाइन को नन कर देंगे। अब ये वाले सेकंड वाले को सेलेक्ट कर एंगल ऑफ रोटेशन से इसे 90 डिग्री में चेंज करेंगे, 90 डिग्री एंटर कर देंगे। ये देखिए 90 डिग्री में हो गया है। और इसे कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए यहाँ सेंटर में हम इसे ले आएंगे कुछ इस तरीके से। देखिए दोस्तों शेप रेडी हो गया है। इसे सेलेक्ट करेंगे और ये देखिए इसे अनग्रुप कर लेते हैं और इसे हम सेलेक्ट करते हैं और क्रिएट बाउंड्री करेंगे दोस्तों। ये देखिए बाउंड्री क्रिएट हो जाएगा। इस बाउंड्री को हम बाहर निकाल लेंगे, इस शेप को हम डिलीट कर देते हैं। ये देखिए इसे हम डिलीट कर देंगे। ये हमारा जो बाउंड्री क्रिएट हुआ ये हमारा एक्चुअल शेप है। कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए एक सर्कल ड्रॉ कर लेंगे इलिप्स टूल से और ये देखिए यहाँ इसे ऊपर कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए इसे ऊपर की ओर यहाँ पे प्लेस कर देना है। ये परफेक्ट है दोस्तों। और इसे सेलेक्ट कर शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे।
कि अच्छे से सेट हो गया है। अब स्मार्ट फिल टूल को लेना है हमें और इसे फिल कर देंगे। ये फिल हो गया है, इसे हम बाहर की ओर निकाल लेते हैं या अंडू कर लेंगे। ये देखिए, इसे सेलेक्ट कर नन कर देते हैं इसके आउटलाइन को। शेप हमारा रेडी हो गया है। शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए इसे छोटा कर लिया हमने। इस बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर सेंटर में ले आएंगे और इस शेप को दोस्तों हमें ये देखिए यहाँ पे सेंटर में प्लेस करना है। और उससे पहले हम आई ड्रॉपर टूल से ब्राउन कलर को पिक कर लेंगे और इसमें ब्राउन कलर फिल कर दिया है हमने और इसे सेंटर में यहाँ पे प्लेस कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों ये सेट हो गया है। और दोस्तों ये था आज का क्लास। और दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की क्लास आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें और किसी भी तरह के प्रश्न के लिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा। हम अगले क्लास में बहुत जल्द मिलेंगे एक और नए टैग के साथ। Thanks for watching.